नमस्कार किसान भायू स्वागात देश की बड़ी मंडियों के प्याज के ताजा बाओ में यह दोस्तों इस वीडियो हम बात करेंगे कि देश की सभी बड़ी मंडियों में प्याज के क्या ताजा बाओ चल ले हैं पिछले दिनों में कोनसी मंडियों में प्याज के बाउ में तेजी देखने को मिली हैं लेकिंगे तो इस वीडियो को दोस्तों आप अंज तक जरू देखेगा साथी वीडियो को लाइक करें अपने साथी किसान बायों के साथ भी इस वीडियो को जरू जरू सेर करें और अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरू पह क्योंकि लगातार देश की बड़ी मंडियों के प्याज के ताजाबाओ हम आप तक सबसे पहले पहुचाते हैं साथ ही अगर आप अपना प्याज बेचना चाहते हैं तो पूरी जानकारी जरु-जरु लिख दें याप कहां के रहने वाला है कितना क्युटल आपके पास प्या प्याज के क्या दाजाबाओ चल लहें उसके बाद में प्याज का बहुच्य क्या रेने वाला वह भी हम आपको बताएंगे सबसे पहले हरियना की बात करने वाले हरियना की अगर बात के तो यहां धंद मंडी में 900 से लेकर 1300 रुपे कुटल आपका प्याज भिक रहा है वही पिछले दिनों से यहां दोस्तों काफी ज्यादा तेजी देखने को मिली है मद्य परदेश की दोस्तों बात कर लेते हैं प्याज का दोस्तों आवक है वो लगबग सभी मंडी में कम हो चुकी है तो यहां भी बाव उसद बावों आपको बता देते हैं निमच मंडी का यहां प्याज है वो बिक्रा है वो लगाता दोस्तों बड़ोतरी देखने को पीछले कुछ दिनों में मिल रही है अगर महराश्टा की दोस्तों बात करते हैं महराश्टा की मुंबाई ओनेन पटोटो मार्केट में आपके 600 से लेकर 1200 रुपे तक क्यूटल आपका प्याज बि अब दोस्तों नाकपूर की मंदी की बात के है तो 1100 रुपे से लेकर 16 सुरुफिय नासिक की मंदी में 250 रुपे तक आपका प्याज बिक्रा आयं दोस्तों कुल मिलाके कहें तो प्याज के बाईसे में यहां के तेजी देखने को मिल रही है पंजाब की दोस्तों बात पता देते हैं पंजाब में यहां आपके प्याज की बाव काफी ज़ाडा अच्छे मिल रहे hospital रूपे से लेकर दो हजाव रुपे तक प्याज है वो पंजाट की मंडी में बिकर ये ऐसा सीजन है यहां पंजाब की मंडी में प्याज इस टाइम है आवक बढ़ जाती है राजिस्तान की दोस्तों बात कर लेते हैं राजिस्तान की अजमेर मंडी में 900 से लेकर 1300 अगर औस दबाव की बात करें तो औस दबाव यहां अच्छे कासे है वो किसान बाई को मिल रहे हैं यहां औस दबाव आपके 1600 रुपे तक है वो प्याज रास्तान की सभी बड़ी मंडियों में बिकरा है अगर दोस्तों बात करें उतर प्रदेश का उतर प्रदेश का हम आपको एक दो मंडियों का भाव बता देते हैं और यहां भी पिछले दिनों में दोस्तों तेजी देखने को मिली है दोस्तों तीन रुपे पर आपके केजी में तेजी देखने को मिली है अब दोस्तों आपको बताएंगे कि यहां दोस्तों आपकी प्याज के बाव आने वाले दिनों में कैसे रख सकते हैं यहां दोस्तों लगबग सभी मंडियों में 10 रुपे एक पर केजी के साब से आपके ब्यावए उपर जा चुके हैं अब आपके बाव है आपको 30 रुपे तक है वो मिल सकते हैं अगर आपके पास उचीत व्योस्ता है भंडारन की तो आप थोड़े सा दिन वेट कीजिए आपको 15 से 20 मैक्शिमम एक मेने के बाद आपको प्याज के बाओं में तिगुनी से जोगुनी आपको तेजी देखने को मिलेगी लगबख सभी मंडियू का सर्वे हमारे पास डेली बैसेस पर आता है तो वहां आवक आपकी कम हो चुकी है तो दोस्तो आवक जैसे कम होगी तो यहां दोस्तो डिमांड डारेक्ली बढ़ेगी और दोस्तो लगाता है वो तेजी आपको देखने को मिल रही होगी तो अगर आप भाव लेना चाहते हैं तो तो दोस्तो थोड़ा सा इंतजार कीजिए ताकि आपको अच्छे कासे बाव हम मिल सकें